गुंडों ने तलवार की नोक पर यशोधरा नगर के पेट्रोल पंप की महिला कर्मचारी को लूट लिया है।
मिली जानकारी के अनुसार गुंडों ने तलवार की नोक पर यशोधरा नगर में पेट्रोल पंप की महिला कर्मचारी को लूट लिया है। पुलिस ने सी सी टी वी के आधार पर जांच करके तीन आरोपियों को इस मामले में गिरफ्तार किया है। इनमें मोहम्मद जिशान उर्फ बाबा लंगुड़िया, मोहम्मद अली, मोहम्मद खलील शेख उम्र इक्कीस साल, आरिफ अली लियाकत अली उम्र सत्ताईस साल, यादव नगर निवासी और सूर्या बाबूराव जाम्भुलकर उम्र उन्नीस साल, कलमना का रहने वाला है। सभी आरोपी पहले से ही आपराधिक प्रवृत्ति के हैं। यादव नगर में पेट्रोल पंप मॉडर्न सेल है। इस पंप पर महिला कर्मचारी तैनात रहती है। महिला कर्मचारी गुरुवार की रात पंप बंद करके रोज का हिसाब कर रही थी। उसी वक्त सभी आरोपी एक्टिवा पर सवार होकर वहां पहुंचे। उन्हें पता था कि महिला कर्मचारी होने से लूट का कोई विरोध नहीं करेगा। अपराधियों ने चाकू की नोक पर कर्मचारी स्नेहा साखरे से सोलह हजार चार सौ बीस रुपए लूट लिए और स्नेहा को धमकी देकर अपराधी फरार हो गए। जिसके बाद स्नेहा ने वारदात की पंप के संचालक को सूचना दी। उसकी सूचना पर यशोधरा नगर पुलिस मौके पर पहुंच गई। लूट की यह वारदात पंप के सी सी टी वी में कैद हो गई थी। पुलिस को फुटेज की जांच करने पर बाबा लंगड़िया के लिप्त होने का पता चला। पुलिस ने उसे खोजबीन करके पकड़ लिया। उसकी जानकारी पर साथियों को भी दबोच लिया गया। उनसे एक्टिवा और आठ हजार चालीस रुपए बरामद कर लिए गए। यह कार्रवाई डी सी पी विक्रम साली के मार्गदर्शन में P I Ramakant Durge, P S I Shrinivas Darade, A S I Prakash Kale, Vinod Solai, सिपाही मधुकर निवाड़े, विजय लांजेवार, आफ्ताब शेख तथा रत्नाकर सोनटक्के ने की है। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ क्षितिजा देशमुख के INBCN news के लिए रिपोर्ट।